नमस्कार, तो क्या आपको भी ऐसा लग रहा है कि इस साल Northeast United जो है वो कमबैक करने वाला है या कर सकता है? मतलब ऐसी थोड़ा थोड़ा सा लग रहा है ना, क्योंकि वो कुछ ऐसा कर रहा है और क्या कर रहे हैं उसी के बारे में थोड़ा सा चर्चा करेंगे और क्या और करना भी चाहिए ताकि Northeast United, जो कि भाई उस रीजन का नाम इतना अच्छा है, मतलब football में, मतलब टैलेंट प्रोड्यूस करने में, लेकिन ये क्लब जो है पूरा नाम जो है उसका बेड़ा गर्क कर रहा है। लेकिन इस साल ऐसा लग रहा है जिस तरह की हायरिंग कर रहे हैं कि शायद इस साल Northeast United वैसा ही कुछ करेगा जैसा हमने कुछ साल पहले देखा था। जैसे कि हमने देखा दो बार सेमीफाइनल वो खेल चुके हैं और ऐसा कुछ विचार उनका चल रहा है, तो मे बी मैनेजमेंट और जो भी है ओनर वगैरह सब लोग मिलके कुछ तो प्लान कर रहे होंगे, तभी कुछ चेंजेस हमको देखने को मिल रहा है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Northeast United ने सीईओ अपॉइंट किया है मंदार तम्हाने को, ठीक है, जो कि आपको पता है बेंगलुरु एफसी में थे वो पहले, और बेंगलुरु एफसी ने क्या अचीव किया है ये बताने की जरूरत है क्या मुझे? बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। तो उस बंदे ने भाई बहुत अच्छा काम किया बेंगलुरु एफसी के लिए। That's why Northeast United ने वो सोचा कि हमारे पास एक ऐसा बंदा होना चाहिए जो डिसीजन तो ले पाए सही से। तो मंदार तम्हाने वो इंसान है जो अच्छे डिसीजन ले सकते हैं क्लब के फेवर में, क्लब के फ्यूचर को देखते हुए। तो एक बहुत अच्छा डिसीजन तो ये हुआ। इसके बाद दूसरा सबसे अच्छा फैसला उन्होंने किया है न्यू कोच अपॉइंट जो किया स्पेनिश कोच जो है युआन पेड्रो बेनाली को। अब देखिए स्पेनिश कोच मतलब कि भाई गेम तो इस साल अच्छा ही देखने को मिल सकता है और क्लब रिबिल्ड करना चाहिए Northeast United, that's why वो गया है स्पेनिश कोच पे, क्योंकि आपको पता है स्पेनिश जो कोचेस होते हैं, आपने एग्जाम्पल देखा है, है ना, हमारे indiansuperleague में ही हैदराबाद एफसी को आप देख सकते थे, मनोलो मार्केस की बात करें, सर्जियो लोबेरा की बात करें, मतलब किसी की भी बात कर लीजिए आप, आपको स्पेनिश कोच का परफॉर्मेंस अच्छा खासा ही देखने को मिला है। तो ये वो चीज है कि स्पेनिश कोच को सबसे पहले तो अपॉइंट किया है, अब आगे की कार्रवाई चालू की जाएगी। अब क्यों इस न्यू कोच पे Northeast United को बहुत भरोसा है, इसकी बहुत अच्छी वजह है। सबसे पहले देखिए 26 साल का कोचिंग एक्सपीरियंस है, प्रोफेशनल कोचिंग एक्सपीरियंस 26 साल का, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, ठीक है। फिर अगर आप इनके कुछ अच्छे अचीवमेंट की बात करते हैं तो विसल कोबे आपने नाम सुना है, जे लीग का क्लब, उसको कौन लाया जे लीग में, प्रमोशन करके कौन लाया, तो ये उस टाइम कोच थे और सेकंड डिवीजन से टॉप लेवल पे ये क्लब को लेकर आए थे, प्रमोट करवाया था। उसके बाद यूएई कप इन्होंने जीता, अरब कप का सेमीफाइनल खेला, कतर लीग में रनर अप रहे। तो कुछ डिफरेंट टीम्स के कहें या डिफरेंट कंट्रीज के कहें या डिफरेंट कॉन्टिनेंट्स के कहें, इनको सबका एक्सपीरियंस है। और देखिए indiansuperleague को बहुत पहले से फॉलो कर रहे हैं, इनका खुद का कहना है indiansuperleague को ये पिछले कई सालों से फॉलो कर रहे हैं। और देखिए इनकी कोचिंग से रिलेटेड एक बड़ा आंकड़ा मैं आपको बताता हूं, अभी तक ये 18 टीम्स के साथ काम कर चुके हैं। नॉर्थ ईस्ट इनकी 19वीं टीम होगी जिसके साथ ये काम करेंगे। तो एक्सपीरियंस तो एकदम अलग लेवल पे है इस कोच को, है ना। अब देखिए आपको ही पता है कि पिछले कुछ सालों से Northeast United में सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या चल रही थी, कोच की। कोच आ रहे हैं जा रहे हैं, स्टेबिलिटी नहीं है कोच की। तो अभी एकदम एक्सपीरियंस वाला कोच इन्होंने लिया, तो I think अभी कोच चेंज करने पे तो नहीं जाएंगे, थोड़ा सा वक्त देंगे इनको। तो सबसे पहली समस्या दूर हुई, कोच आ गया, एक्सपीरियंस वाला चाहिए था, ठीक है, आ गया। अब जो कई और चीजें इनको बदलना है या जिनके ऊपर काम करना है, हम उसके ऊपर थोड़ी सी बातें करते हैं, क्योंकि मेन तो आपको पूरी टीम सुधारना है, आपके फैंस भी नाराज चल रहे हैं, उनको भी मनाना है, तो काफी चीजों पे काम करना है। तो सबसे पहला तो आप देखिए वहां पर अभी अभी आपने देखा एक चीज सुनी थी कि स्टे फैसिलिटीज हो गया, इन सब चीजों से प्लेयर्स काफी नाराज चल रहे थे। इस चीज को सुधारना है। अच्छी जगह पे आप स्टे करवाओगे, अच्छी जगह पे रुकाओगे प्लेयर्स को, भाई वो मेंटेलिटी है ना, वो थोड़ी सी बनती है कि अच्छी जगह पर रहना है ना, ये सब चीजें बहुत मैटर करती है। तो ये समस्या थी अभी इस सीजन, तो ये समस्या थी, तो I hope कि इस चीज को वो सॉर्ट आउट करेंगे, पहला तो ये। दूसरा देखिए, नॉर्थ ईस्ट की टीम में प्लेयर्स की क्वालिटी है, प्लेयर्स बोलेंगे तो काफी प्लेयर्स मुझे सही लगते हैं, लेकिन इसी टीम के साथ मैं उतना हंड्रेड परसेंट श्योर भी नहीं होता हूं, ये मतलब थोड़ा सा फिफ्टी फिफ्टी है। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर थोड़ा सा इन्वेस्ट करके और अच्छे प्लेयर्स लिए जा सकते होंगे तो लेना चाहिए। और जब विंटर सीजन आएगा उसमें भी लोन के ऑप्शंस रखना चाहिए कि हाँ किसी प्लेयर को हम ले सकते हैं, तो उसके लिए भी स्काउटिंग मतलब चलते रहना चाहिए कि अगर किसी का परफॉर्मेंस हमको डाउन दिखता है उसको आप लोन पे कहीं और भेज दीजिए, दूसरे किसी प्लेयर को आप लोन पे ले लीजिए। तो थोड़ा सा ये दिमाग भी लेके चलना पड़ेगा। और अभी नए सीईओ साहब आए हैं तो काफी दिमाग वाले हैं, तो I hope कि वो तो बहुत अच्छा ही सोचेंगे, क्योंकि उनके डिसीजन पे हमको शक नहीं है, because हम रिजल्ट देख चुके हैं, ठीक है। उसके बाद नॉर्थ ईस्ट को एक और चीज समझने की जरूरत है कि भाई आपको फैक्ट्री बनने की कोई जरूरत नहीं है, टैलेंट प्रोड्यूस करने वाली फैक्ट्री बनने की जरूरत नहीं है आपको। आप आपके यहाँ पे कोई प्लेयर बनता है, अच्छा खेल रहा है, आप उसको भेज देते हो, तो ये क्या ये क्या चीज हुई? आपका क्लब स्टेबल ही नहीं है। आपके क्लब का परफॉर्मेंस देखो, आप कोई स्टेबिलिटी नजर आती है कि हाँ एक ही लेवल का परफॉर्मेंस चल रहा हो, आपका परफॉर्मेंस जो नीचे गिरा है, है ना। तो सबसे पहले तो ये चीज को रोकिए थोड़ा सा, क्लब को स्टेबल तो कर लीजिए, फिर आप है प्लेयर्स भी, हाँ टैलेंट आप जो है फैक्ट्री बनना चाह रहे बन जाना, है ना, पावर हाउस बन जाना, टैलेंट प्रोड्यूस करने वाला, ठीक है, किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अभी आप आपके जो मेन प्लेयर्स जो सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस चलता है जिनका, उनका बेच देते हो, ठीक है, और उनका रिप्लेसमेंट आपके पास आता नहीं है क्योंकि आपकी स्काउटिंग तगड़ी नहीं है। तो इस चीज के ऊपर आपको खासा ध्यान देना है, आपकी स्काउटिंग के ऊपर, और आपको ये प्लेयर छोड़ना नहीं है, है ना। सबसे बड़ी नाराजगी आपके फैंस को इसी वजह से होती है, आप प्लेयर ही छोड़ देते हो। आपके प्लेयर्स लॉयल है लेकिन आप उनको रखने की कोशिश ही नहीं करते, ऑफर आ रहा है महंगा वाला बेच दो भैया, अरे ऐसा मत करो। इसके बाद एक और चीज मुझे नजर आई, अब वो सच है या नहीं, लेकिन मुझे ऐसा लगा जो मैं बोलना चाहूंगा कि आप अपने कोचेस को सुनिए, आपकी मैनेजमेंट है ना खुद से डिसीजन कुछ ले, ये क्लब के लिए अच्छा नहीं है। आपके कोचेस की भी राय लीजिए कि कौन से प्लेयर्स को रखना सही रहेगा, कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड करवाना चाहिए, है ना, ये इस पे आप कोचेस की भी थोड़ा सा सजेशन लीजिए, एडवाइस लीजिए। आपके मैनेजमेंट का डिसीजन रहता है मेरे ख्याल से तो कि क्लब से प्लेयर को निकालना निकाल दो, इसको लेना ले लो। कोचेस को भी तो थोड़ा सा मौका दीजिए कि वो भी डिसीजन ले कि हाँ ये प्लेयर अच्छा है, इसका कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड कर दो, इसको मत बेचो, है ना, सैलरी इंक्रीज करना सैलरी इंक्रीज कर दो। तो ये सब चीजों के ऊपर भी सोचना पड़ेगा। तो सेल्फ डिसीजन थोड़ा सा, अभी तो न्यू सीईओ है, न्यू कोच भी है, तो I hope कि उनकी बातें सुनी जाएगी, ठीक है। और सबसे मेन चीज, सबसे मेन चीज जो मुझे लगी कि ये चीज बिल्कुल होना चाहिए, क्योंकि अगर मैं इसको कंपेयर करूं पहले से, तो अभी वो चीज़ मुझे बिल्कुल ना के बराबर नजर आती। क्या आपके क्लब के जो ओनर है जॉन साहब, वो दिखते ही नहीं है, है ना, वो दिखते ही नहीं है। ये भाई एक बहुत बड़ा नेगेटिव पॉइंट होता है, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि जॉन साहब ने क्लब को छोड़ दिया है टीका लगा के और नजरअंदाज कर दिया कि हाँ जैसा तुमको चलाना चला लो, मैं खाली इधर से चेक साइन करके भिजवा दूंगा, है ना, फंड ट्रांसफर कर दूंगा, ऐसा नजर आ रहा है। पहले आप देखिए कितना इन्वॉल्वमेंट था, फैंस का भी इन्वॉल्वमेंट उससे बढ़ रहा था, है ना, क्योंकि जॉन साहब जो है पूरा दिल लगी से आते थे मैचेस देखने, सपोर्ट करने, वो चीज बिल्कुल जीरो हो चुकी है। तो ये चीज बिल्कुल हमको वापस चाहिए। क्लब को आप रिबिल्ड करने की बात कर रहे हैं तो आपके ओनर को भी वो पूरा साथ देना पड़ेगा। आप देखिए अदर क्लब्स के जितने भी ओनर है भाई, मैच देखने जाते हैं, सब करते हैं, उनके साथ ना प्लेयर्स को मोटिवेट करते हैं, ये सब चीज बहुत जरूरी होती है, तो ये भी करना पड़ेगा। तो I hope कि जॉन साहब इस चीज को थोड़ा सा सीरियसली लेंगे, हर मैच में नहीं बोल रहे, एटलीस्ट पाँच छः सात आठ मैच में ही आ जाए तो बहुत अच्छा है, ठीक है। तो देखते हैं, इस साल लग रहा है कि कमबैक कर सकती है अगर सब चीजें सही हुई तो। बाकी आप बताइए आपको क्या लगता है, अगर आप नॉर्थ ईस्ट के फैन होंगे तो क्या आपको भी वो कमबैक नजर आ रहा है कि हाँ फिर से हम सेमीफाइनल या उस लेवल पे फिर से आ जाएंगे, क्योंकि अभी तो थोड़ा सा टाइम हो गया, लास्ट सेमीफाइनल हमने देखा था। तो चलिए आप बताइए आपकी जो भी राय है, और इसी तरह भारतीय football को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।